इजने गरवाब को सब्से से जादा सीरीयल दिखाने वाली क्लड़की जिसका नाम महाने एक लड़की स्वापुर्य उसके सब्से जादा सीरियल आते। स्वागे से एक बार मुझे उससे बातकरनु। मुंखा मिल है मुंबय में तो मैंने उससे एक ही सवाल पूछा कि आपके जितने भी सीरियल हैं, सास भी कभी बहुती, घरगर की कहानी, तेरी मेरी कहानी, इसकी कहानी, उसकी कहानी, ये सब सीरियल के प्लॉट्स कहां से आते हैं, कहानी कहां से आती है, तो मैंने का अब मुझे समझ में आ गया, कि आपके सभी सीरियल में माताओं को ही सबसे जादा गालियां क्यों दी जाती हैं साज भी कभी बहुती आप अगर इस सीरियल कओ ध्यान से देखें तो इस सीरियल की सभी इस्त्री पात्र या माताएं पात्र सबसे ज़्यादा दुर्भावना ze कभान को अइसे ही कर सोटी जिंदगी की इया कहानी घर घर की कोई भी roz róż museum here सभी इसनद्स कoga जन्रीबाता हूंल लेकिन इनकी इस्टोरी जरूर पड़ता हूं कभी अखवार में आती है कभी में से नहीं हैं तो उन सब सीर्इलों में एक माधा दूसरे के खिलाफ शडेंट्र रहें दूसरी तीसरी चुछटी के कि खिलाफ था जाथ नाणाद भावी के खिलाफ भावी देनग के खिलाफ है माधा किसी और के इसी ते हिसी तरह के श撇न चाहिए शडेंत्र किया हुआ है उसको हिंदुस्तान गा थोड़ा मिर्च बसाला लगाकर पेश किया हुआ तो सभी सीरियल उसी तरह के दिखाई देते हैं कि चुकि हम अगर अपनी सभीता को ध्यान में रखके कोई सीरियल बनाएं और अपनी माननिताओं को ध्यान में रखके बनाएं तो इसके बिल्कुल विप्रीट बनेंगे जो आज हम देख रहे हैं या दिखाये जा अचा मैंने जब इमको कहा कि एकता कपूर को कि आप कोई भार कि यूरोपी निजम का अमेरिक निजम एकता कपूर यूरोप में पढ़के आई है थोड़े दिन अमेरिका में रहे हैं तो वह कहती है कि ज्यादा कुछ हम जो देखते रहे वह या पर बनाते तो इस तरह का होता है जब आप अंधानों करन करते हैं बिना सोचे समझे नकल क करते हैं तो इस तरह का उसमें से कुछ निकलता है फिर अपना सिर्फ इटते हैं अरे हमारी संस्कृति का नाश हो रहा है सब्धिता का नाश हो रहा है वो तो होगा ही क्योंकि बिना सोचे समझे तो आप यह सब करी रहे हैं कोई विचार तो होता नहीं कोई बहस तो होती न अलग अलग माननेता और सबcalled Neta के लोग माननेता कि इसी कारी करेंगे तबी कुछ अच्छा होगा नहीं तो उससे कुछ खराबी निकलेगा धौल करेंगे फ्यूजन करेंगे तो थी चुझुडी बनेगे